चार राज्यों में चुनाओं तक्रीबत देखा जाता है कि 20 जो है उसे साबसे होता है लेकिन अभी जुस्तिती जो सामने है जो रुजान आ रहे हैं कि भाजपा जो है राजिस्थान मदप्रदेश में बहत है और तेलांगाना में जो है वहां नजर आ रहा है कि कॉंगरिस की सरकार आ रही है और 36 गर में जो है काफी नेक टूनेक ऊपर नीचे हो रहा है तो अभी कहना जो है काफी में ख्याल से बहुत ही जन्दवाजी होगा कुछ इस पर कहना को लगता है कि एक बार जब तक एक बज़े तक जो है पिक्चर जो है और थोड़ा साफ हो जाएगा क्ल दलती रहती है आप लोग तो सब लोग देखेंगे 2020 के चुनाओं में चार में तक तो हम लोग बग जी रोक दिया गया था लेकिन फिर बरात के 12 बज़े काउंटिंग शुरू की गई तो कई जगे जो है हम लोग जो है 12 वोट से 50 वोट से 200 वोट से हारे तो यह मामला जो है अभी अभी कहना अभी केवर 13 घंटे ही हुए आड़ वजे से काउंटिंग शुरू थी तो में खाल से भी जो है आक्रों में हो सकता है अभी फिर बदल नज़र आए लेकिन हम लोग उमीद ही करते हैं कि कॉंग्रेस की जीत होनी चाहिए सब लोग लगे हुई है असा नहीं कि बाटिया जो है कॉंग्रेस पार्टी लगी होगी तो लोगों का अपना है कारिकर्ता जो है स्वभाविक रूप से जो है उत्सा में रहते हैं और लेकिन अभी यह देखना पड़ेगा क्योंकि इसमें जन्दबाजी है कोई बीजेपी का पता ही है ना कि 2015 में पहले पटा का फोड़ लिया था रांग एक दूसरे को गुलाल लगा लिया था उसके बाद नतीजा क्या हुआ तो अभी कहना जल्बाजी करेंगे बीजेपी ने अभी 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 पहले कर चुकी है कोई सब लोगों ने देखा अभी क् को थोड़ा देखना पड़ेगे।